तो जी हाँ दोस्तों, दादी नानी के मूझ से तो ज़्यादा तर लोगों ने बूतों के किसे कानिया सुनी ही होगी, लेकिन सच में शाहिद ही किसी ने देखा होगा, आज हम आपको एक ऐसी स्टोरी बताने जा रहे हैं जहां बूत होने के दावे किये जाते हैं, आला कि कभ शिम बंगाल के पुरूलय जिले में इस्तित है, इस स्टेशन का नाम बेगनु कोड़ोर रेलवे स्टेशन है, यह साल 1960 में खुला था, तो जच्छे हाँ दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को स्ब्सक्राइब जरूर कर लाए यह स्टेशन खुलने के बाद उस सालों तक तो ठीक ताक चलता रहा, लेकिन साथ साल बाहत ही, वहाँ कुछ अज़िबो गरिब गटना गटने लगी, साल 1967 में बेगनु कोड़ोर के एक रेलवे करमचारी ने स्टेशन पर एक महिला का बूत देखने का दावा किया, सहाथ ह यह अपवाभी उड़ी कि उसकी मौत उसी स्टेशन पर एक ट्रेन रुगटना में हो गई थी, अगले दिन उस रेलवे करमचारी ने लोगों को इसके बारे में बताया, लेकिन उन्हों नों इसकी बातों को अन्देखा कर दिया, रिपोर्टर्स के अनुसार में वे हुआ था कि इन मौतों में इसी बूत का हाथ था, इस गटना के बाद लोग इस तरह से डरने लगे, इस सूरज डरने के बाद यहां कोई रुपना नहीं चाहते, लोग इतना डरते थे कि शाम होते ही स्टेशन और आसपास के इलाकों से भाग जाया करते थे, इन खोफना औ के बाद वेग में कोड़ोर को भूतिया रेलवेटेशन कहा जाने लगा, लोगों का कहना था कि यह स्टेशन बह्यारी साल तक बंद रहा, और लोगों का कहना था कि यह सूरज डरने के बाद जब भी कोई ट्रेन यहां से गुजटती थी, तो महिला का भूत उसके साथ साथ डोडने लगता था, और कभी-कभी तो ट्रेन से भी तेज़ दोड़कर उसके आगे निकल जाता था, इसके अलावा कई बार उसके आगे पत्रियों पर भी नास्तर हुए देखे जाने का दावा किया गया था, इस्टेशन पर आने से लोग इस कदर बैमर लग देख थे कि 22 साल तक इस्टेशन बन कर दिया गया है, यानि 22 साल तक यहां एक भी ट्रेन नहीं रुकी, ट्रेन यहां से गुजरती चरूब थी, लेकिन आज तक उस रहस्येगा कोई पता नहीं लगा पाई, तो यह थी हमारी आज की वीडियो पूत्या रेलवे स्टेशन की, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूब करें, वीडियो शेयर जरूब करें